हेलो फ्रेंड्स मैं बेस्ट एरड्रोप चेनल में मैं सपन मिश्रप का स्वागत करता हूं इस एरड्रोप में इस वीडियो में मैं बात करूंगा कि कैसे कस्टम टॉकेन को माई इथर वैलेट में एड करते हैं जाए है कि 5000 जो हमें कोईन मिलेते कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो शेयर किया था 5000 ठाग कोईन के नाम से वह माई इथर वैलेट में रिसीव हो गया है अब चेक कर सकते हैं यहां पर देख सकते हैं पांच पांच अजार ठाग कोईन के एक बाउन्टी में प्रोग्राम मैंने सेयर किया था वह रिसीव हो चुके हैं अब इसको माई इथर वैलेट में कैसे एड किया जाए तो उसके लिए यह वीडियो में बना रहा हूँ तो यहां पर आप क्लिक करें इसके लिए तीन काम क इन चीज की जुरत पड़ती है माई इथर वैलेट में एड करने के लिए तो आप यहां पर इसको जो है कोपी कर लें इसको यहां से कोपी कर लेते हैं है कि और सिम्बल और ड् matrices याद रहें पहले दिए ठग और एटीन की अईब्लाग जाने के बाद य отд custom ंचेंव क्लिक करना है इसको यहां एड कस्ट्म टोक हैन पर क्लिक करना है पिर आपको यहां पर से कोपी कर दें यहां यांपर ने कोपी किया ता वह पेस्ट हो इसाईय यहां पर token symbol दे दें, token symbol दे यहां पर और उसके बाद decimal में जाएगे, decimal number 18 है वो है, फिर इसको यहां पर बस save कर देना है, save कर दिये, तो देखें, यह 5000 thug coin मेरे, my ether wallet में add हो चुके हैं, और आप मैं आपको यह, आपको पता होगा, मैंने पहले भी बता है था, अपडेट दिया था, कि octaexe site पे थग coin registered है, तो इस account में आप login कर लें, friends, मैं आपको बता होगा, कैसे octaexe exchange में इसको transfer करते हैं, यह भी आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, तो friends, उसके लिए आप क्या करना है, इसका wallet address थग coin का deposit address आपको लेना होगा, तो थग coin में login करने का मत wallet में जाए, यहाँ पर आपको Google Authenticator का code भी मांगेगा friends, यहाँ पर Google Authenticator का code यहाँ पर मांगेगा, तो आपको देना होगा, यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, language translate करके, यह देखे Google password, यह Google Authenticator का code यहाँ पर डालना होगा, तो मैं डाल देता हूँ, देखे, successful हो गया है, अब आपको ठाग coin का deposit address लेना होगा, वो कहाँ आएगा तो उसके लिए, नेक्तर स्लोच ज़िए, नेक्तर स्लोच ज़िए, यह लोग इन फैल हो गया है सॉरी फ्रेंस लोग इन फैल हो गया है